आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे B A B S C B com के fifth semester के छात्र हैं, जिनको अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी co-curricular subject की परीक्षा देनी, जिसका नाम है analytic ability and digital awareness, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की इस वीडियो में टॉप लेवल के क्वेश्चन एंड आंसर आप सभी को बताने वाला हूँ और साथ साथ में आपको कुछ मैं बेसिक टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताने वाला हूँ कि आप कम परी मतलब कि कम परीक्षा की तैयारी में भी आपका कैसे पासिंग नंबर ला सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, क्योंकि जो मैंने आपको ट्रिक्स और टिप्स बताने वाला हूँ ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। पिछले सालों में कई सारे हज़ारों छात्र हमारी इस वीडियो से टिप्स ट्रिक्स से पास हुए हैं, ठीक है। तो वही बताने वाला हूँ और प्लस क्वेश्चन आंसर भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। आप सभी को मालूम कि हर सेमेस्टर में co-curricular subject की परीक्षा होती है। देख लीजिए, तृतीय तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका पंचम है, subject आपका ठीक है co-curricular जो है ही, और इसका हिंदी में नाम होता है विश्लेषणात्मक क्षमता और डिजिटल जागरूकता, ठीक है। इसी से सारे संबंधित क्वेश्चन होंगे। ओके, आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भैया बी आई ओ एस का पूरा नाम क्या होता है, यानी कि जो बी आई ओ एफ लिखा है इसका पूरा नाम क्या होता है। तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन इसी तरह आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, जो सही होगा उसे आप लोगों को टिक करना होगा, ठीक है। तो बी आई ओ एस का पूरा नाम होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। क्या होता है? बी से बेसिक, आई से इनपुट और ओ से आउटपुट और एस से सिस्टम, ठीक है। तो basic input output system भी बायोस का पूरा नाम होता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। जो fifth semester होता है इसमें कुछ क्वेश्चन आपको मैथमेटिक्स, ठीक है, ए बी सी डी से संबंधित आएंगे कि ए, आपके ए बी सी डी जो अल्फ़ाबेट होता है उसमें डी कौन से स्थान पे, जेड कौन से स्थान पे, एक्स कौन से स्थान पे, ऐसे क्वेश्चन आएंगे। कुछ मैथमेटिकल और कुछ टेक्ना मतलब कि मैथमेटिक्स के कुछ क्वेश्चन होंगे, कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। कुछ आपको कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन होंगे, कुछ इंटरनेट से संबंधित क्वेश्चन होंगे। इस चार प्रकार के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। ओके, तो इस वीडियो में ज़्यादातर हम कवर करने वाले हैं कंप्यूटर और इंटरनेट से संबंधित क्वेश्चन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन सी मेमोरी है जिसमें निर्देश समूह व मानों को संग्रहित करके मिटाया जा सकता है, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए, इनमें से कौन सी मेमोरी है जिसमें मान लीजिए कि कोई डेटा है या फिर कोई निर्देश है, ठीक है, वो संग्रहित करके मिटाया जा सकता है। तो चलिए बताइए भैया कौन सा है। तो आपको ये प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसको क्या कहेंगे? ई प्रोम कहेंगे, ठीक है। ए, सही उत्तर हो जाएगा द नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया नियंत्रण इकाई में कुछ सूचनाओं को संग्रहित करने हेतु छोटे अस्मृत समूह का प्रावधान किया गया है, जिन्हें क्या कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहले जान लीजिए अस्मृत का मतलब आप लोग जानते हैं कि माइंड, दिमाग या फिर मेमोरी, ठीक है। समूह का प्रावधान किया गया है जिन्हें हम कहते हैं रजिस्टर। रजिस्टर में क्या होता है कि कुछ अस्थायी डाटा स्टोर किया जाता है, ठीक है, जो कि कुछ समय के लिए होता है। रजिस्टर में एक मान लीजिए कि भंडारण करने का एक तरीका है जिसके अंदर का डेटा जो आप लोग लिखते पढ़ते हैं, ठीक है, या कंप्यूटर में कुछ टाइप करते हैं उसको स्टोर करते हैं, ठीक है, या आपके सॉन्ग है, कुछ भी हो सके, वो इसमें अस्थायी रूप से रजिस्टर होता है, स्टोर होता है, ठीक है, जो कि बाद में डिलीट भी हो जाता है, ठीक है। तो सही उत्तर दा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आंकड़ों पर निर्देशों के अनुसार प्रक्रिया करने में तार्किक निर्णय करने का कार्य करती है। कौन सा मतलब कौन सा पार्ट है जो तार्किक निर्णय करने का कार्य करती है? कोई भी हम डेटा या फिर कुछ मान लीजिए आंकड़ा कुछ भी जोड़ते घटाते कुछ भी करते हैं, ठीक है, कंप्यूटर में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, ए एल यू, जिसका पूरा नाम होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है। इसमें क्या होता है, तार्किक यानी कि प्रोसेस करने का काम होता है एक तरीके से, ठीक है। आप कुछ स्टोर करेंगे तो पहले वो एल यू में जाएगा, फिर सी यू में, फिर ठीक है वो स्टोर होगा, ठीक है। इसी तरह आपको जो भी कुछ लिखते हैं, पढ़ते हैं या स्टोर करते हैं, वो सबसे पहले एल यू में जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि ए एल यू में छोटे स्मृति रजिस्टर की व्यवस्था को क्या कहते हैं भैया? तो हम इसको कहते हैं, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न, उसको कहेंगे हम, ठीक है, क्या कहेंगे, एक्यूमुलेटर कहेंगे। बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि नियंत्रण इकाई में संकेत, पते व आंकड़े के वाहक तारों को क्या कहते हैं, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे, इसको कहते हैं बस, ठीक है। बस वो वाला नहीं, बस, ठीक है। बस आप कंप्यूटर में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, बस कंप्यूटर में होता है, ठीक है। ये उससे संबंधित है क्वेश्चन, ठीक है। कंप्यूटर में जो ये बस शब्द है इसका यूज, ठीक है, ठीक है, सिग्नलों और डेटा को भेजने के लिए किया जाता है कंप्यूटर के अंदर ही, जैसे कि सीपीयू से मदरबोर्ड, इन सभी माध्यमों से, मतलब कंप्यूटर के अंदर ही डेटा को भेजने के लिए इन सभी बस का यूज किया जाता है, ठीक है। बस ये कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन जिसका काम होता है सिग्नलों और डेटा को भेजने के लिए कंप्यूटर के अंदर, जैसे कि मदरबोर्ड से सीपीयू, फिर सीपीयू से मदरबोर्ड, ठीक है, मदर सीपीयू से मदरबोर्ड तक भेजने, डेटा भेजते हैं। जैसे आप कुछ टाइप करते हैं तो पहले स्टेप स्टेप करके वो सभी जगह जाता है ना, तो वही बात यहाँ पर है कि ये एक तरीके से मीडिएटर का काम करता है, ठीक है, ट्रांसफ़र का काम करता है, ठीक है। अगला कि हार्ड डिस्क है क्या है, तो हार्ड डिस्क आप सभी को मालूम कि स्टोरेज का बहुत बड़ा उदाहरण है, तो सिंपल सा इसका उत्तर हो जाएगा भंडारण युक्त है, जहाँ पर स्टोर चीज़ें होती है। इम्पैक्ट प्रिंटर, प्रिंटर के कई सारे प्रकार होते हैं, तो इम्पैक्ट प्रिंटर एक होता है, ठीक है, वो किस प्रकार का प्रिंटर है ये आपको बताना, चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। तो इम्पैक्ट जो प्रिंटर होते हैं, ठीक है, वो आपके ड्रम प्रिंटर भी होते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी होते हैं, डेजी व्हील प्रिंटर भी होते हैं, तो ये सब इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं, इसलिए सही उत्तर द नंबर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से निवेश युक्त, जिसको इनपुट डिवाइस बोलते हैं, वो कौन सी है? तो आपकी जानकारी के बता दें, इनपुट डिवाइस है माउस। माउस के जिस भी चीज़ से आप लोग इनपुट देते हैं, जैसे कि माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, ठीक है, ये सब इनपुट डिवाइस हैं। ओके, और जिस चीज़ से आपको कुछ निकलता है बाहर, ठीक है, उसको आउटपुट बोलते हैं। जहाँ पर आपको कुछ दिखता है फिर बाहर, जैसे आपने कुछ क्लिक किया तो मॉनिटर क्या होता है, मॉनिटर पे आपको दिखता शो होता है ना, तो वहाँ अब वो हो गया आउटपुट डिवाइस। प्रिंटर, आप कुछ प्रिंट करेंगे तो हार्ड कॉपी निकलेगी तो वो हो गया आउटपुट, यानी कि जो बाहर आपको दिख रहा है, ठीक है, चाहे वो फिजिकली दिख रहा हो या फिर इंटरनली दिख रहा हो, ठीक है, ये होता है आपका आउटपुट। और इनपुट डिवाइस होते हैं, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे जो होते हैं, मॉडम हो गए, ठीक है, ये सब क्या होते हैं कि इनपुट डिवाइस होते हैं तो बाहर से लगाए जाते हैं, ठीक है, सी डी ड्राइव हो गया, ओके। अगला प्रश्न है कि भैया इनमें से आपको बताना कि आउटपुट डिवाइस कौन सा है, ठीक है। तो चलिए आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए इसका सही उत्तर कौन सा होगा, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर भैया निम्न में से निर्गत, ठीक है, आउटपुट डिवाइस है मॉनिटर, ठीक है। मॉनिटर के माध्यम से आपको देख सकते हैं, ठीक है। लाइट पेन के माध्यम से आप क्लिक करते हैं तो निर्देश देते हैं, ठीक है। कुंजी पटल भी एक इनपुट का डिवाइस का, टच आप स्क्रीन करते हैं तो आप टच कर रहे हैं ना, तो वो भी एक इनपुट डिवाइस है। लेकिन जब आपको कुछ डिस्प्ले हो रहा है, जैसे कि मॉनिटर पे कुछ डिस्प्ले होता है, प्रिंटर में कुछ निकलता है, तो वो होता है आउटपुट डिवाइस, ठीक है। इसलिए इनमें दिए गए सभी ऑप्शन इनपुट है, लेकिन मोड मॉनिटर जो है वो आउटपुट डिवाइस है। अगला प्रश्न है कि एटीएम में प्रयोग किया जाता है, मतलब जब आपके पास एटीएम कार्ड की बात हो रही है जो आप लोग बैंक में यूज करते हैं, ठीक है, एटीएम कार्ड में प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है इन ऑप्शनों में से वो आपको बताना है, ठीक है। तो एटीएम में टच स्क्रीन का यूज किया जाता है, ठीक है। एटीएम में आप क्या भाई कुछ आपको पैसा निकालना होता तो आप पहले इस पर टिक करेंगे, ठीक है, क्लिक करेंगे, फिर आप लोग कहेगा भैया कितना विड्रॉल करना है, फिर टिक करेंगे, फिर पिन मांगेगा, फिर आप टिक करेंगे, ठीक है, फिर पैसे निकल आएंगे, ठीक है। तो एक तरीके से एटीएम क्या है, टच स्क्रीन होता है, ठीक है, जब आप जाते हैं एटीएम मशीन में। अगला कि कंप्यूटर की कुंजी पटल पर फंक्शन कुंजियों की संख्या कितनी होती है। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आप कीबोर्ड देखेंगे, जिस भी दुकान पे कंप्यूटर होगा, मतलब कीबोर्ड होगा, जो भी आपके पास आसपास हो या फिर आपके पास खुद के पास हो कंप्यूटर हो, या फिर किसी साइबर कैफे दुकान पे देखा होगा जनसेवा केंद्र पे, तो उनके पास कीबोर्ड रहता है कंप्यूटर के पास, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले ऊपर की कुछ होती है, ठीक है, जिस पे लिखा होता है F one, F two, F three, F four, F five, इसी तरह एफ ट्वेल्व तक होती है, ठीक है। तो जो फंक्शन की होती है इनको, ठीक है, बोला जाता है फंक्शन की के नाम पे, ठीक है। जो ऊपर वाली की होती है, इनकी जो संख्या होती है वो ट्वेल्व यानी कि बारह होती है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया कुंजी पटल जिसको कीबोर्ड बोलते हैं का क्या कार्य होता है, तो भैया इसके माध्यम से आप सभी को मालूम कि टाइप किया जाता है, ठीक है, तो सही उत्तर भी हो जाएगा। अगला कि फ्लॉपी डिस्क का आकार यानी कि साइज कितना होता है, जो कि एक तरीके की मेमोरी की तरह ही होता है, ठीक है, फ्लॉपी डिस्क कंप्यूटर में होता है, ठीक है। तो इसकी जो जनरली साइज होती है वो भाई कई साइज होती है, थ्री पॉइंट फाइव भी हो सकती, फाइव पॉइंट टू फाइव हो सकती, एट भी हो सकती, तो कई साइज में होती है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है, द नंबर. अगला प्रश्न कह रहा है कि मैग्नेटिक डिस्क में डेटा संग्रह किया जा सकता है, जो मैग्नेटिक डिस्क होती है उसमें डेटा संग्रह किया जाता है, कितना संग्रह किया जा सकता है बताइए कमेंट सेक्शन में। तो एम बी का डेटा स्टोर किया जा सकता है, फिर डाटा संग्रह किया जा सकता है, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कह रहा है कि कॉम्पैक्ट डिस्क जिसको सी डी बोलते हैं, ठीक है, कॉम्पैक्ट डिस्क है इनमें से कौन सी है, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है और सीडी का पूरा नाम ही होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, जैसे कि सीडी जो पहले चलती थी ना, सीडी आप लोग मूवी देखते थे, ठीक है, तो उसी का पूरा नाम होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। तो एक कॉम्पैक्ट डिस्क है इन ऑप्शनों में से, तो वो है सीडी रोम, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लाइट की स्थिति की जानकारी ज्ञात कर सकते हैं किस माध्यम से? तो फ्लाइट की स्थिति की जानकारी आप साउंड कार्ड से कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कंट्रोल यूनिट जो कि कंप्यूटर का एक ही पार्ट है प्रोसेसिंग का, ठीक है, ठीक सीपीयू में, तो कंट्रोल यूनिट क्या होता है इन ऑप्शन में से? तो कंट्रोल यूनिट, चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए, जो कंट्रोल यूनिट होता है वो होता है सीपीयू में होता है, ठीक है, कहाँ पर? सीपीयू में। अगला कंप्यूटर का दिमाग क्या कहलाता है? आप सभी अच्छे से जानते हैं, सीपीयू कहलाता है, ठीक है। सीपीयू कंप्यूटर का दिमाग है, याद रखेंगे, बहुत पॉपुलर, कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन है। अगला कह रहा है कि परिचालन प्रणाली का कार्य क्या है? तो परिचालन प्रणाली का जो कार्य है, ठीक है, वो होता है प्रक्रिया प्रबंधन का, ठीक है, प्रक्रिया प्रबंधन का, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। परिचालन प्रणाली के अवयव हैं, तो इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल इसका सही उत्तर हो जाएगा द नंबर ये सभी। स्टार्ट मेनू प्रयुक्त करते हैं, स्टार्ट मेनू जब आप लोग कंप्यूटर के सबसे एकदम, ठीक है, लेफ्ट साइड देखेंगे, ठीक है, अपने लेफ्ट हाथ, जो आपका लेफ्ट हाथ हैंड है उसके लेफ्ट साइड एकदम कोने में आपको स्टार्ट मेनू दिखेगा कंप्यूटर में, ठीक है, वही होता है स्टार्ट मेनू। तो स्टार्ट मेनू में क्या प्रयुक्त होता है, तो वहाँ पर आपको तीनों ऑप्शनों में से आप वहाँ पे कंप्यूटर को लॉग ऑफ बंद कर सकते हैं, रिस्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, ये प्रोसेस कर सकते हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि टास्क बार स्क्रीन पर दिखाई पड़ता है, यानी जो टास्क बार होता है वो कहाँ पर होता है कंप्यूटर में? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो टास्क बार होता है, चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए, टास्क बार जो होता है वो होता है निचले हिस्से में, यानी कि कंप्यूटर इतना बड़ा होता है, ठीक है, ये जो आपका कंप्यूटर जो है मॉनिटर, ठीक है, तो मॉनिटर में आपको ऐसे ही दिखेगा, ठीक है। उसके बाद एक नीचे सबसे पट्टी होती है सबसे नीचे साइड में, ठीक है, ये इतनी होती है, इतनी एरिया में, ये वाली एरिया, उसको ही बोलते हैं हम लोग टास्क बार, ठीक है। यानी कि मॉनिटर के सबसे नीचे जो पट्टी होती है उसको हम टास्क बार के नाम से जानते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, नीचे वाले हिस्से को। अगला भैया क्वेश्चन कह रहा है कि टूल बार के भाग हैं, टूल बार के भाग हैं, इन ऑप्शन में से कौन सा टूल बार का भाग है भैया? तो जो आपको ये प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, विंडो को, ठीक है, टूल बार के भाग, मतलब कि विंडो टूल बार के भाग हैं, ठीक है, टूल बार के जो भाग है वो विंडो है, ठीक है। या आप लोग उल्टा कह सकते हैं या फिर इधर से भी कह सकते हैं, ठीक है। विंडो पे आप क्लिक करेंगे विंडो पे तो आपको बहुत सारे टूल बार वहाँ पर दिखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की रिसाइकिल बिन, ठीक है, रिसाइकिल बिन आइटमों को स्टोर करता है।
रिसाइकिल बिन आइटमों को स्टोर करता है कहाँ पर, बताइए कमेंट सेक्शन में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। रिसाइकिल बिन आइटमों को स्टोर करता है। जब आप कुछ चीज़ डिलीट करते हैं कंप्यूटर में, कुछ भी आप डिलीट करेंगे, मान लो कोई फोल्डर, कोई गाना, कोई मूवी डिलीट करेंगे ना, तो सबसे पहले रिसाइकिल बिन में जाएगा। एक ऑप्शन होता है, एक फोल्डर होता है जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। ये ऑलरेडी इनबिल्ड होता है कंप्यूटर में, जो कि रिसाइकिल बिन के नाम से जाना जाता है। तो रिसाइकिल बिन पे आप जब कुछ डिलीट करेंगे, ठीक है, तो वो आपका कहाँ जाएगा, रिसाइकिल बिन में ही जाएगा, ठीक। कुछ भी डिलीट करेंगे, जैसे कि आप लोग आप मोबाइल में कुछ डिलीट करते हैं तो आपके रिसेंट डिलीट में नहीं जाता कि रिसेंट डिलीट, ठीक है। तो उसी तरह कंप्यूटर में रिसाइकिल बिन में जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि माई डॉक्यूमेंट को कहते हैं, क्या कहते हैं? माई डॉक्यूमेंट को क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है पर्सनल फोल्डर के नाम से, ठीक है। पर्सनल फोल्डर को माई डॉक्यूमेंट बोलते हैं। अगला कि फाइल जो होती है वो फोल्डर में ढूँढने के लिए कमांड का प्रयोग होता है। किस कमांड का प्रयोग होता है? कोई फाइल खोलना है, फोल्डर, फोल्डर में आप लोग बहुत सारे, देखिए फोल्डर जानते ही होंगे, ठीक है, कि बहुत सारी जो मूवी हैं या फिर बहुत सारे गाना है, या फिर बहुत सारे डॉक्यूमेंट हैं हमारे, फिर बहुत सारे हमारी पर्सनल डेटा है, ठीक है, फोटोज है, उनको कहाँ रखते हैं आप लोग? फोल्डर में ही तो रहता है। तो फाइल तथा फोल्डर को ढूँढने के लिए किस चीज़ का यूज किया जाता है इन ऑप्शनों में से? तो ध्यान से इसका उत्तर सुन लीजिए, इसका यूज किया जाता है, ठीक है, फाइंड का, ठीक है। फाइंड पे आप, फाइंड यही होता है कि इसमें आप एक इतना बड़ा सर्च करने वाला एक स्थान होता है, उस पर कुछ टाइप करेंगे, इंटर करेंगे, उसके बाद आपको लोग समस्त सर्च होके आ जाएगा जो भी आप सर्च करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया पिक्चर्स एवं डॉक्यूमेंट की जानकारी लेते हैं, पिक्चर्स एवं डॉक्यूमेंट की जानकारी लेते हैं माई डॉक्यूमेंट द्वारा किया जाता है। माई डॉक्यूमेंट एक ऑप्शन होता है, ठीक है, एक, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं कि ए, सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ये आता है, मतलब कि कंप्यूटर में पहले से ही रहता है। माई डॉक्यूमेंट सेक्शन में जाएंगे, फोल्डर में जाएंगे, तो वहाँ पर आपको जो भी डेटा रहेगा आपका पिक्चर डॉक्यूमेंट, वो आप सभी को वहीं दिखेगा। अगला प्रश्न जो है कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़ा है कि टीसीपी तथा आईपी मिलकर इंटरनेट की जिस भाषा का निर्माण करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो टीसीपी और आईपी, ठीक है, ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। तो टीसीपी तथा आईपी मिलकर इंटरनेट की जिस भाषा का निर्माण करते हैं उसका नाम बताना बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। और पहले आप टीसीपी आईपी का पूरा नाम जान जाइए, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है और आईपी का फुल फॉर्म आपको हम बता दे रहे हैं, ठीक है, ठीक है, याद रखेंगे आप सभी। टीसीपी का पूरा नाम होता है, ठीक है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। और आईपी का पूरा नाम होता है आई से इंटरनेट और पी से प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला मतलब कि इसमें का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम बताइए, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, तो सिंपल सा इसका उत्तर हो जाएगा वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कोई भी आप वेबसाइट खोलते सबसे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू आपको दिखता है तीन बार, तो उसका मतलब होता है वर्ल्ड वाइड वेब, इसका पूरा नाम वर्ल्ड वाइड वेब होता है, ठीक है। कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ क्या है, चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। तो कंप्यूटर का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है संगणक, याद रखेंगे, बी नंबर सही उत्तर, यानी कि बा नंबर।
अगला निम्नलिखित में से किस नेटवर्क प्रणाली का प्रसार क्षेत्र सबसे कम होता है, मतलब कि बहुत कम एरिया तक होता है किस चीज़ का, मतलब कि एक तरीके से एरिया किस चीज़ का कम होता है किस नेटवर्क का इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो उसका नाम है लैन, ठीक है, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका नाम होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, लैन का। अगला प्रश्न है कि ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें जी यू आई तथा सी यू आई दोनों गुण विद्यमान होते हैं या फिर रहते हैं, उसको क्या कहते हैं, ठीक है, तो उसको कहा जाता है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन पूछा गया विंडोज। विंडोज में आपको मतलब कि ग्राफिक भी दिखेगा और उसमें जो टेस्ट रहते हैं वो भी आपको दिखेंगे, ठीक है, करेक्टर प्लस ग्राफिक दोनों। अगला प्रश्न है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मूलतः किस क्षेत्र से संबंधित है, तो आप सभी को मालूम है, सिंपल सी बात है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो जो बात करते हैं आप सभी, ठीक है, कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मूल क्षेत्र किस चीज़ से संबंधित, कि कौन से क्षेत्र से संबंधित है, तो संचार के क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। अगला है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग नहीं है इन ऑप्शनों में से, तो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो भाग नहीं है वो है सुपरवाइजर, बाकी सभी हैं, ठीक है। अगला है कि 3.5 इंच की भंडार क्षमता कितनी होती है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, one point four four M B. अगला है कि सूचनाओं को एक यूनिट से दूसरे यूनिट तक ले जाने व उन्हें वापस लाने का जो काम होता है वो किसका होता है या फिर कौन करता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, डेटाबेस, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला है कि निम्न में से कौन सत्य है, तो इनमें से जो एक सत्य ऑप्शन है उसका नाम है मतलब रैम में, ठीक, सॉरी रोम में प्रोग्राम अस्थायी होते हैं, ठीक है, रैम में अस्थायी होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। रोम में प्रोग्राम अस्थायी होते हैं और यहीं पर रैम होता तो उसमें प्रोग्राम अस्थायी होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। निम्न में से रैम नहीं है, कौन सी रैम नहीं है इन, इस इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो रैम के कई सारे टाइप होते हैं, प्रकार होते हैं, ठीक है, उससे संबंधित एक क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर निम्न में से जो रैम नहीं है वो कौन सा है, ठीक, बताइए कमेंट सेक्शन में, आप सब इसका उत्तर बताइए। चलिए देखते हैं कौन कौन से छात्र बता पाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जब आप पीसी यानी कंप्यूटर पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर किया जाता है, तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए। तो वो आपका स्टोर किया जाता है रैम में, ठीक है, अस्थायी रूप से रहता है। जब आप उसे सेव कर देंगे तो वो आपका रोम में चला जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। पहले रैम में रहता है, जब आप सेव नहीं करते, सेव करने के बाद वो रोम में चला जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया कंप्यूटर में कितने प्रकार की मेमोरी पाई जाती है, कॉमन क्वेश्चन हाई लेवल का जो कि आपको पता भी होना चाहिए, दो प्रकार की मेमोरी पाई जाती है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अस्थाई और अस्थाई सिंपल भाषा में कहें तो, ठीक है। बाकी एक तो इंटरनेट एक्सटर्नल होता है जो आपके पता, आप सभी को पता है, जो कि मेमोरी भी होता है। कंप्यूटर की स्टोर डिवाइस है, कंप्यूटर की स्टोरेज डिवाइस कौन सी इन ऑप्शनों में से, तो कंप्यूटर की जो स्टोरेज डिवाइस है वो है बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। चलिए इसका उत्तर आप सभी को बताना है, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से रैम ही होगी, ठीक है। हालांकि वो अस्थायी होती, स्टोर करता अस्थायी ही है, लेकिन इन ऑप्शनों में से बात करी जाए तो रैम ही है, ठीक है। अगला है कि कंप्यूटर के किस, कंप्यूटर के जिस भाग में डेटा में प्रोग्राम रखे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर बा, मेमोरी, ठीक है। अगला है कि सी डी रोम का पूरा क्या नाम है? तो सी डी रोम का पूरा जो नाम है वो है कंपैक्ट डिस्क रीड ओनली, ठीक है, मेमोरी, ठीक है। अगला कंप्यूटर के संदर्भ में रैम का अर्थ क्या है, यानी कि रैम का पूरा नाम पूछ रहा है, तो रैम का अर्थ है ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है रैम का पूरा नाम, ओके। अगला कि कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या होती है इन ऑप्शनों में से, तो कंप्यूटर की जो मुख्य मेमोरी होती है वो होती है भीतरी, यानी कि अंदर की जो होती है मेमोरी। अगला कि फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंधित है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, जो फ्लॉपी डिस्क होती है ये आपका एक्सटर्नल डिवाइस होती है, ठीक है, एक्सटर्नल मेमोरी की रूप में जानी जाती है। अगला कि रैम किस प्रकार की मेमोरी है, तो रैम बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। तो रैम जो है ना वो मुख्य मेमोरी होती है, ठीक है, कंप्यूटर में, जैसे कि आपके मोबाइल में होता है रैम, ठीक है। मेमोरी शब्द किससे संबंधित इन ऑप्शनों में से, तो मेमोरी जो शब्द है वो संबंधित है इनपुट से, ठीक है। अगला है कि हार्ड डिस्क ड्राइव को आ, किसमें स्टोरेज माना जाता है, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे, हार्ड डिस्क ड्राइव को, ठीक है, नॉन वोलाटाइल स्टोरेज डिवाइस माना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बिजली बंद कर दिए जाने के बाद स्टोरेज अपने अपना डेटा रखता है, उसे क्या कहते हैं? बिजली मान लीजिए लाइट चली गई, आपका कंप्यूटर चल रहा है, ठीक है, तो आपका जो डेटा है वो कहाँ जाएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे ऑप्शन नंबर वो नॉन वोलाटाइल स्टोरेज में जाएगा, ठीक है। सीडी किस प्रकार की मेमोरी है, तो सीडी आप सभी जानते हैं कि भैया बाहर से लगती है, तो सी डी जो है ना वो सहायक मेमोरी होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा का भंडारण कर सकता है वो क्या कहलाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, वो कहलाता है चुंबकीय टेप, ठीक है। जितने मेमोरी होती है सब क्या होता है, चुंबकीय एलिमेंट्स होते हैं, चुंबक से ही बनाई जाती है क्योंकि उसमें स्टोर करने की कैपेसिटी तभी होगी, ठीक है, चुंबक वाले गुण होते हैं सब में, ठीक है। बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से बनाई जाती है, इसमें सिलिकॉन भी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगला है कि स्टोरेज माध्यम की क्षमता इकाई कौन है, मतलब कि स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई कौन सी है, तो इसका सही उत्तर बताइए, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। हालांकि एक मिनट एक मिनट एक मिनट, स्टोरेज क्षम स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, तो वो हो जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन ही गलत है, इसको इग्नोर कर दीजिए। कम कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडारण में रख सकता है वो क्या कहलाता है, ठीक है।
तो उसको कहा जाता है, याद रखेंगे, चिप कहा जाएगा, क्योंकि चिप में बहुत सारे डेटा स्टोर रहता है, ठीक है। प्रश्न कह रहा है कि मैंने मैग्नेटिक डिस्क है इन ऑप्शनों में से कौन सी, तो जो मैग्नेटिक डिस्क है इन ऑप्शनों में से वो है फ्लॉपी डिस्क, ठीक है। अगला सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं, ठीक है, इंस्टॉलेशन, ठीक है, जिसको आप लोग को बोलते हैं ना इंस्टॉल कर रहे हैं कोई सॉफ्टवेयर, उसे ही बोलते हैं, ठीक है। आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी दर्शाता है, ठीक है, आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी दर्शाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, रैम। अगला कि प्राइमरी मेमोरी को किस नाम से जानते हैं, तो प्राइमरी मेमोरी को हम लोग कह सकते हैं मेन मेमोरी, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा सा नंबर। अगला ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रयुक्त होती हैं, तो ऑपरेटिंग सिस्टम में जो प्रयुक्त होती है वो रैम मेमोरी होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर डेटा, ठीक है, गैदर करते हैं, इसका अर्थ है कि ये यूजर को डेटा आ, कर, करने देते हैं, क्या करने देते हैं, ये आपको यहाँ पर क्या फिल किया जाता है जाएगा वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर फिल किया जाएगा स्टोर, ठीक है, स्टोर यानी द नंबर। अगला कि डॉट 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 इस प्रकार की अस्थायी मेमोरी जो स्टार्ट अप के लिए कंप्यूटर को जिनकी ज़रूरत होती है उन सभी, ठीक है, इंस्ट्रक्शन को होल्ड करती है और पावर बंद करने पर या इरेज नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा बताइए आप सभी कमेंट में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, यहाँ पर रोम, ठीक है, ये अस्थायी मेमोरी होती है। अगला है कि फ्लॉपी डिस्क की तुलना में हार्ड डिस्क में डेटा एक्सेस की दर आ, कितनी होती, माध्यम होती, धीमी होती, क्या होती है आपको बताना, ठीक है। तो वो होती है बहुत तेज, ठीक है, यहाँ पर भरा जाएगा द नंबर. अगला प्रश्न है कि ठीक है, ओनली रीडेबल मेमोरी होती है कौन सी, रीडेबल मेमोरी, तो बताइए कमेंट सेक्शन में। तो ओनली रीडेबल मेमोरी जो होती है वो होती है सी डी रोम, ठीक है, ओके, सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर। बाकी आगे जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उन सभी के सामने उसका उत्तर लिखा, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सही उत्तर हो जाएगा, एक एप्लीकेशन सूट है, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, एम एस वर्ड को बनाया है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने, ठीक है। आगे जितने भी प्रश्न हैं उसके समस्त उसका उत्तर दिया गया है, आप तैयार कर लेंगे। ये पूरी पूरी पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप दोनों पर मिलेगी, जो छात्र में मैसेज करेंगे। बाकी इसी तरह तैयारी करते रहिए, हम आपकी तैयारी कराते रहेंगे। और आपके लिए एक जो बेसिक टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बता दे रहा हूँ, जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम हो रहेगा, ठीक है, उसमें से आप लोग लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जैसे इसमें क्वेश्चन है कि डिलीट का कार्य क्या है, तो आप लोग यहाँ पर लास्ट में जो ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, दा वाला सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि लास्ट वाला ही ऑप्शन ज़्यादातर सही जाता है, ठीक है, क्योंकि उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, यही वाला आप लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है, जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम है उनको आप लोग बेशक दीजिए, जिसका नहीं मालूम है उनमें से आप लोग लास्ट वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करेंगे, उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी, ठीक है, यही वाला ऑप्शन। और बाकी आप सभी सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आएंगे, कोई प्रश्न छोड़कर नहीं आएगा, आएगा क्योंकि कोई माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी प्रश्न का हल करने का प्रयास करेंगे आप सभी, ठीक है। ये कुछ बेसिक टिप्स हैं जिनको आप फॉलो करके जाएंगे तो आपको परीक्षा में सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है, क्योंकि उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी करीब करीब आपकी परीक्षा में 20 से, ठीक है, 20 से 30 नंबर उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी वाले ऑप्शन वाले क्वेश्चन आते हैं। लास्ट में उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी लिखा रहता है, तो उसमें सब में यही फिलेक्ट करेंगे आप सभी, ठीक है। बाकी कोई क्वेश्चन है जरूर पूछे। जय हिंद।